Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 7 जुलाई 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 6 जुलाई 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपको आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि currentpur पर मिलता है एक घंटे के Current Affairs का एनालिसिस मात्र 10 मिनट में। क्वेश्चन है पहला कि भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के बीच अभ्यास साल्वेक्स का सातवां संस्करण 26 जून से 6 जुलाई 2023 तक कहां आयोजित किया गया? आंसर है ऑप्शन सी, कोची में। भारतीय नौसेना अमेरिकी नौसेना बचाव और विस्फोटक आयुध निपटान अभ्यास साल्वेक्स का सातवां संस्करण 26 जून से लेकर 6 जुलाई 2023 तक कोची में आयोजित किया गया। 10 दिनों तक चलने वाले इस अभियान में दोनों देशों की गोताखोर टीमों ने समुद्री अनुभव साझा किए और जमीन के साथ-साथ समुद्र में भी ईओडी संचालन के विभिन्न पहलुओं में बचाव और प्रशिक्षण किया। समुद्री अभ्यास जेमेक्स 23 निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच आयोजित होने वाला युद्ध अभ्यास है? आंसर है ऑप्शन सी, भारत और जापान के बीच। भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित द्विपक्षीय जापान भारत समुद्री अभ्यास 2023 जेमेक्स 23 का सातवां संस्करण 5 जुलाई से 10 जुलाई 2023 तक विशाखापत्तनम में आयोजित किया जा रहा है। भारत और केन्या की सरकार 30-31 अगस्त 2023 को कहां भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन की सह मेजबानी करेंगी? आंसर है ऑप्शन बी, केन्या में। भारत और केन्या की सरकार 30 से 31 अगस्त 2023 को केन्या में भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन की सह मेजबानी करेगी। 30-31 अगस्त 2023 तक चलने वाले इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में विश्व के सरकारी नेतृत्वकर्ताओं, शोधकर्ताओं, किसानों, उद्यमियों और उद्योग संघ आदि भाग लेंगे। भारत और केन्या की सरकार का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के माध्यम से मोटा अनाज की सार्वजनिक जागरूकता विश्व के उभरते स्मार्ट फूड के रूप में बढ़ाना है। 14 जुलाई 2023 को फ्रांस में आयोजित होने वाली बैस्टिल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। 14 जुलाई को फ्रांस में फेटे नेशनले फ्रांस, फ्रांसेइस या राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। इन दिन को बैस्टिल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है क्योंकि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई फ्रांसीसी क्रांति के दौरान इस दिन बैस्टिल पर हमला हुआ था।
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को इस वर्ष फ्रांस में आयोजित होने वाली बैस्टिल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है। इस वर्ष की परेड में भारतीय सशस्त्र बलों के तीनों अंगों की दो सौ उनहत्तर सदस्यीय टुकड़ी फ्रांस की तीनों सेनाओं की टुकड़ी के साथ मार्च करेंगे। भारत के बाहर पहला आईआईटी परिसर कहाँ स्थापित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन ए, तंजानिया जांजीबार में। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और जंजीबार के राष्ट्रपति डॉक्टर हुसैन अली म्विनी की उपस्थिति में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय, आईआईटी मद्रास और शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण मंत्रालय जंजीबार तंजानिया में आईआईटी मद्रास के परिसर की स्थापना के लिए समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। यह भारत के बाहर स्थापित होने वाला पहला आईआईटी परिसर है। तंजानिया अफ्रीका का एक देश है जिसकी राजधानी डोडोमा है। निम्नलिखित में से किस देश पर वर्ष 2020 में यात्री विमान को गिराने के विरुद्ध विश्व न्यायालय में मामला दर्ज किया गया है? आंसर है ऑप्शन डी, ईरान पर। वर्ष 2020 में यात्री विमान को गिराने के विरुद्ध ईरान पर विश्व न्यायालय में मामला दर्ज किया गया है। कनाडा, स्वीडन, यूक्रेन और ब्रिटेन ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से ईरान के खिलाफ कार्यवाही की मांग की है। संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च न्यायालय में यूक्रेन के यात्री विमान को 2020 में मार गिराने को लेकर ईरान के खिलाफ एक मामला दर्ज किया गया। इस घटना में सभी 176 यात्रियों और क्रू सदस्य मारे गए थे। मार, मरने वाले में अधिकतर कनाडा, स्वीडन, ब्रिटेन और यूक्रेन के नागरिक शामिल थे। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है? आंसर है ऑप्शन बी, आइसलैंड। सिडनी स्थित Institute for Economics and Peace IEP द्वारा वैश्विक शांति सूचकांक 2023 जारी किया गया है। एक देशों की रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर आइसलैंड को रखा गया है। आइसलैंड दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश 2008 से कायम है। इस सूचकांक में दूसरा स्थान डेनमार्क, तीसरा स्थान आयरलैंड और चौथा स्थान न्यूजीलैंड को प्राप्त हुआ है। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? आंसर है ऑप्शन सी, 126वें स्थान पर। एक देशों की रैंकिंग में भारत को 126वें स्थान पर रखा गया है। 2022 में भारत 135वें स्थान पर था। इस सूचकांक में सबसे अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान 163वें स्थान पर है। इसमें तीन प्रमुख शर्तों के अनुसार देशों की रैंकिंग की जाती है। सामाजिक सुरक्षा और सुरक्षा का स्तर, देशों में होने वाले आंतरिक एवं बाह्य संघर्ष के आधार पर, सैन्यीकरण की सीमा के आधार पर। Basketball federation of India BFI के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
आंसर है ऑप्शन डी, आधव अर्जुन को। तमिलनाडु बास्केटबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष आधव अर्जुन नेहरू स्टेडियम में हुए चुनाव में विजयी हुए और बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष का पद हासिल किया और इंदौर के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी कुलविंदर सिंह गिल को बास्केटबॉल संघ के महासचिव चुना गया। निम्नलिखित में से किसके द्वारा थ्रेड्स नामक एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जारी किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, मार्क जुकरबर्ग के द्वारा। इंस्टाग्राम और मेटा के मालिक मार्क जुकरबर्ग ने थ्रेड्स नाम से एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पेश किया है। थ्रेड्स को ट्विटर किलर ऐप माना जा रहा है, जो एलन मस्क के ट्विटर को टक्कर देने के लिए मेटा द्वारा यह ऐप लाया गया है। तो चलिए अब 6 जून 2023 के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। समुद्री अभ्यास जिमेक्स 23 का सातवां संस्करण 5 जुलाई से 10 जुलाई 2023 तक कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो ये विशाखापत्तनम में आयोजित किया जा रहा है। सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश ने जीता? तो ये भारत ने जीता। निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का नया अस्थायी सदस्य बना है? तो ये ईरान बना है। अब सदस्य देशों की संख्या 9 हो गई है। चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, तजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान एवं ईरान। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अजीत अगरकर को। US National Centre for Environmental Prediction के आंकड़ों के मुताबिक किस तिथि को विश्व स्तर पर सबसे गर्म दिन दर्ज किया गया? तो ये 3 जुलाई 2023 को। नाटो का महासचिव जिसका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, तो ये है जेंस स्टोल्टेनबर्ग। किस राज्य की सरकार ने मो जंगल जामी योजना शुरू की है? तो ओडिशा की सरकार ने। श्रीलंका के जाफना विश्वविद्यालय ने भारत के किस शैक्षणिक संस्थान के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो आईआईटी मद्रास के साथ। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के खतरे से निपटने के लिए 18 जुलाई 2023 को पहली बैठक कहां आयोजित कर रही है? तो ये ब्रिटेन में। तो ये थे आज के Current Affairs. आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।